सरसों के स्टॉक पर लिमिट लगाने से इसके भाव पर कितना असर देखने को मिलेगा और सरकारी आंकड़ों में बम्पर पैदावार होने के अनुमान को किसान गलत क्यों बता रहे हैं, जानेंगे पूरी रिपोर्ट और सरसों के बारे में क्या भाव रहने की उम्मीद है इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। सरसों के दाने भारत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मसाले की तरह से इस्तेमाल किए जाते हैं। सरसों के तेल से निकलने वाले तेल तो भारत की जान है। हर एक घर में सरसों का तेल तो होगा ही। बिना सरसों के तेल के सब्जी बनाना भारत में लगभग नामुमकिन है। भारत में सरसों की खेती बहुत ही ज़्यादा होती है। भारत में सबसे ज़्यादा सरसों का उत्पादन राजस्थान और हरियाणा में होता है, जहां पर सरसों की खेती के लिए उपयुक्त संसाधन मौजूद है। हालांकि सरसों का उत्पादन पूरे उत्तर भारत में बहुत ही अच्छे तरीके से होता है, क्योंकि उत्तर भारत में सरसों की तेल की खपत ज़्यादा है, इसलिए बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में भी सरसों की खेती बहुत ही जोरों शोरों से होती है। रबी फसल में इस साल कुल 111 लाख टन सरसों का उत्पादन हो रहा है। ये अब तक का रिकॉर्ड उत्पादन है। पिछले साल रबी सीजन में पिचासी लाख टन सरसों का उत्पादन हुआ था, मतलब इस साल 26 लाख टन सरसों ज्यादा पैदा हो रहा है। इस साल राजस्थान में सरसों की बम्पर पैदावार हुई है, लेकिन राज्य सरकार की ओर से सरसों पर स्टॉक सीमा लगाए जाने से किसान और व्यापारी दोनों ही नाखुश है। किसी भी प्रोडक्ट पर स्टॉक लिमिट तब लगाई जाती है जब उसका भाव सामान्य से काफी ऊपर चला जाए या जिसकी डिमांड के अनुसार आपूर्ति कम हो रही हो। राजस्थान को छोड़कर दूसरे हर हर राज्यों में स्टॉक लिमिट को हटा दिया गया है। सरसों का सबसे ज्यादा उत्पादन राज्य राजस्थान में होने के कारण पूरे देश में sarso ka bhav यहीं से निर्धारित किया जाता है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार ये साल सरसों का उत्पादन रिकॉर्ड स्तर पर किया गया है। उत्पादन का आंकड़ा किए गए सरसों के रकबे के अनुसार निकाला जाता है, पर किसानों का कहना है कि सरसों की फसल काफी खराब हुई है, जिससे इसके उत्पादन में फर्क पड़ा है। हालांकि मंडियों में आवक अब धीरे धीरे बढ़ रही है, जिससे इसके भाव पर असर देखने को मिल रहा है। अब अगर स्टॉक लिमिट को हटाया नहीं गया तो सरसों के भाव में मंदी देखने को मिल सकती है। स्टॉक लिमिट लग जाने से व्यापारियों के पास ज्यादा स्टॉक करने की अनुमति नहीं रहती है, जिससे वो खरीदी भी कम करते हैं और लिमिटेड स्टॉक करके बचा हुआ सरसों दूसरे राज्य में भेज देते हैं, जिससे वहां के व्यापारियों का कहना है कि फिलहाल स्टॉक लिमिट जो लगी है इससे हमें बहुत नुकसान हो रहा है। साथ ही किसानों को भी अच्छे दाम नहीं मिल पा रहे हैं। इसीलिए व्यापारी संघ ने सरकार के साथ इस बारे में चर्चा करने का सोचा है। भारत से तिलहन का निर्यात भी बीते सालों में काफी बढ़ा है। केंद्र सरकार की तिलहन की खेती में अच्छी पहल के कारण इसमें उत्पादन में भी इजाफा देखने को मिला है, जिससे आने वाले समय में भारत खाद्य तेल के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के साथ साथ Export करने में भी काफी आगे जाएगी। सरसों के बारे में कोई भी रिपोर्ट निकलकर सामने आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। अगर आप किसान हैं तो आपके इलाके में सरसों की उपज कैसी आ रही है इसके बारे में हमें जरूर बताएं। इसकी तेजी और मंदी की समझ हर किसान को हो सके।